केरिडारी प्रखंड अंतरगत पीपरवारक शेत्र के ग्राम हफुआ में पाच दिवसी श्रीश्री एक हजार आठ स्री रुद्र महायग्य एवं सत्संग प्रवचन का आयोजन कलश यात्रा के साथ शुरू हुआ कलश यात्रा का शुभारंब यग्याचारे जैनंदन पांडे के मंत्रोच चारे और मुख्य अति थी आजसु पार्टी के किंद्री महासचिव सहबढ़का गाउं विधान सभाप्रभारी रोशनलाल चौधरी के आरती के साथ दामुदर नदी से जलुठा कर किया गया इस यग्य में 1101 महिला पुरुस कलश यात्रियों ने कलश लेकर शिव पार्वती जैश्री राम के नारों के साथ भक्ती रश में रंगे नजर आये मुक्यती थी रोशनलाल चौधरी ने कहा कि यग्य होने से पूरे क्षेत्र का बातवरन शुद्ध व सम्रिद और पवित्र होता है ऐसे ख्षेत्र में इतना भव्य आयोजन होना निश्चित रूप से मानवता व भगवान के प्रती आप लोगों में आस्था का प्रतीक साबित होता है इस दोरान मुख्य रूप से बुंडू पंसस स आजसु प्रखंड सचिव मोहन महतो आजसु मेडिया प्रभारी दीपक कुमार सिना द्वारी का महतो टन्नु सिंग रविंद्र सिंग मदन साव उपस्तित थे यगी को सफल बनाने में अध्यक्ष देवनात महतो सचिव मनिलाल महतो कोसा ध्यक्ष सतेंद्र शर्मा सहित कई और स्रध्धालूं की उपस्तिती थी केदारी से ज्यान कुमार पासवान की रिपोर्ट